Good afternoon everyone, आप सभी का स्वागत है Competition Community में। हम डील कर रहे हैं current affairs on a weekly basis. अगस्त महीने के पहले हफ्ते में हमें जो भी छत्तीसगढ़ एवं राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय समसामयिकी एग्जाम उपयोगी रही हैं उन्हें हमने डील कर लिया है। आज हम डील करने वाले हैं अगस्त महीने के दूसरे हफ्ते में हमारे लिए जो महत्वपूर्ण रही हैं उन सभी चीजों को, है ना। जो हमारा फॉर्मेट हम यूज कर रहे हैं उसी में ही इसको कंटिन्यू करेंगे। बहुत ज्यादा इस बार हमारे पास छत्तीसगढ़ यानी कि राजकीय current affairs नहीं है, इसलिए ये वीडियो हमारा बहुत छोटा होने वाला है, है ना। लेकिन जो पहले हफ्ते में यानी कि अगस्त के पहले हफ्ते के नाम से जो हमने डील किया है current affairs, वो बहुत ज्यादा आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है, उसे एक बार जाकर के जरूर देखेंगे। ये जो वीडियो है ये आप लोगों को अगस्त Week-2 के नाम से जरूर मिलेगा, लेकिन ये आपके 5 अगस्त से लेकर के 11 अगस्त तक के इसमें क्या होंगे current affairs आप लोगों को देखने को, है ना, 5 से लेकर के 11 अगस्त तक के। आइए शुरू करते हैं। हमारे पास कुछ महत्वपूर्ण है इस हफ्ते की जिनको हम देखेंगे। एक है गुरु घासीदास और तमोर पिंगला को मिला करके छत्तीसगढ़ का चौथा टाइगर रिजर्व बना दिया गया है के बारे में, या फिर इसका निर्णय ले लिया गया है किसके द्वारा, हमारे राज्य सरकार के द्वारा, उसको हम देखेंगे। छत्तीसगढ़ में 146 आयुष ग्रामों की क्या करने वाले हैं, विकास करने वाले हैं, इनके बारे में हम इंफॉर्मेशन देखेंगे। फिर हम देखेंगे कुछ ऐसे व्यक्ति जो हमारे चर्चित रहे हैं इस बार, जैसे कि हैं एक रौनक चौहान और दूसरे हैं शिखर सोलोमन। फिर हम जाएंगे, हमारे पास कोई भी ऐसे खास चर्चित स्थल नहीं है जो इस हफ्ते हमारे लिए महत्वपूर्ण हो। ये यहाँ पर अगस्त आएगा, इसको आप लोग एडिट कर लीजिए, है ना। तो समाचार में ऐसे कोई हमारे स्थान बहुत खास नहीं है। महत्वपूर्ण दिन, रिपोर्ट, पुरस्कार और सम्मान में केवल एक हमारे पास में है जो है क्या, नाग पंचमी, एक महत्वपूर्ण दिवस हमारे बीच में इस बार हमारे लिए रहा है, ये हम देखेंगे। स्पोर्ट्स में हमारे पास बहुत ज्यादा कुछ महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन नहीं है, बस ये है कि स्टेट लेवल का जो एथलेटिक्स चैंपियनशिप होने हैं 2024 के, वो होने वाले हैं बिलासपुर के बहतराई स्टेडियम में। कब से कब तक ये होने वाले हैं आपके 13 करके 15 सितंबर 2024 में ये होने वाले हैं। अब जब इसके जैसे जिस प्रकार से रिजल्ट आएंगे उस हिसाब से हम इसको डील करते जाएंगे। अभी हमारे लिए स्पोर्ट्स में केवल इतना ही महत्वपूर्ण है कि राज्य स्तरीय जो एथलेटिक्स चैंपियनशिप है या प्रतिस्पर्धा है वो बिलासपुर के बहतराई स्टेडियम में आयोजित की जाएगी 13 से लेकर के 15 सितंबर तक। इसके बाद में हम देखेंगे कुछ विविध तथ्य, जैसे एक है हमारे पास में ऑपरेशन शंखनाद और दूसरा है उद्यम क्रांति योजना। ये आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उद्यम क्रांति योजना। आइए शुरू करते हैं।
सबसे पहला है गुरु घासीदास तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व। सन 2012 से ये कवायद चल रही थी, तमोर पिंगला और गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान को मिला करके एक टाइगर रिजर्व बनाना है। इसमें बहुत सारे उठा पटक हुए हैं। इसमें कभी हमारी तरफ से टाइगर रिजर्व घोषित कर दिया गया, कभी एनटीए ने स्वीकार नहीं किया, कभी एनटीए ने घोषित कर दिया तो हमारी राज्य सरकारों ने इस पर क्या कर दिया, ठंडे बस्ते में डाल दिया। फाइनली अभी जा करके जो हमारी साय सरकार है उसने निर्णय ले लिया है कि तमोर पिंगला और गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान इन दोनों को मिला करके क्या बनाया जाएगा, छत्तीसगढ़ का चौथा टाइगर रिजर्व बनाया जाएगा। सबसे पहला आपका जो टाइगर रिजर्व है वो कौन सा है, इंद्रावती टाइगर रिजर्व। दूसरा है आपका उद्यंती सीता नदी, तीसरा है आपका अचानक मार, और इन तीनों टाइगर रिजर्व्स के बाद में चौथा टाइगर रिजर्व बन जाएगा हमारा तमोर पिंगला और गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान, इन दोनों को मिला करके, है ना। कौन कौन से जिलों में ये टाइगर रिजर्व फैला रहेगा? मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर, कोरिया, सूरजपुर और बलरामपुर, ये चार जिलों में आप लोगों को फैला हुआ विस्तृत एक क्या देखने को मिलेगा, इंदिरा गुरु घासी तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व देखने मिलेगा। कुल मिलाकर के इसका जो क्षेत्रफल होगा ये होगा अट्ठाईस उनतीस दशमलव तीन आठ सात स्क्वायर किलोमीटर, यानी कि अट्ठाईस सौ उनतीस दशमलव तीन आठ सात स्क्वायर किलोमीटर का ये क्या होगा, पूरा को पूरा क्षेत्रफल आपको देखने मिलेगा। और ये पूरे देश का तीसरा सबसे बड़ा राष्ट्रीय आपको क्या देखने मिलेगा, माफ कीजिएगा, तीसरा सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगा, है ना। तो ये पूरे देश का तीसरा सबसे बड़ा क्या होगा, टाइगर रिजर्व होगा। कौन सा? गुरु घासीदास तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व, है ना। अगला हमारे पास में जो महत्वपूर्ण है वो है आपका कौन सा, आयुष ग्रामों का विकास किया जाएगा। 146 जो हमारे ब्लॉक्स हैं या फिर विकास खंड है, हर विकास खंड में एक ग्राम को चिन्हांकित किया जाएगा। और जो नेशनल आयुष मिशन चल रहा है, राष्ट्रीय आयुष मिशन, उसके तहत 146 आयुष ग्रामों का क्या किया जाएगा, विकास किया जाएगा हमारे विकास खंड स्तर पर। तो आप लोगों से सवाल ये पूछा जा सकता है कि हाल ही में राष्ट्रीय आयुष मिशन के द्वारा आयुष ग्रामों का विकास करने का निर्णय लिया गया है, ये किस स्तर पर आप लोगों को देखने को मिलेंगे या फिर ये किस स्तर पर इनका निर्माण और विकास कार्य किया जाएगा? क्या ये ग्राम स्तर पर किया जाएगा, क्या ये विकास खंड स्तर पर किया जाएगा, क्या ये जिला के स्तर पर किया जाएगा या फिर इन्हें तहसीलों के स्तर पर किया जाएगा? तो आपको ध्यान रखना है कुल मिलाकर के कितने आपके आयुष ग्राम बनने वाले हैं, एक सौ छियालीस, वन फोर्टी सिक्स। और ये जो 146 है ये किस में बनेंगे, हर ब्लॉक में यानी कि ब्लॉक स्तर पर एक ग्राम को चिन्हांकित करके क्या किया जाएगा, उनका विकास किया जाएगा आयुष ग्राम के रूप में। अब ये क्या है आयुष ग्राम? यह आयुर्वेद, योग और आयुष प्रक्रियाओं पर आधारित, याद रखिएगा आयुर्वेद, योग और आयुष प्रक्रियाओं पर आधारित एक शैक्षणिक और उपचार अभियान है। यानी कि ये क्या है, एक शैक्षणिक और उपचार यानी कि एजुकेशनल एंड ट्रीटमेंट ड्राइव है ये। It is an educational and treatment drive, it is an educational and treatment drive based on Ayurveda, yoga and AYUSH processes, है ना। छत्तीसगढ़ के ग्रामीण इलाकों में लोगों को आयुष प्रक्रियाओं के तहत शिक्षित किया जाएगा और उनकी दीर्घ आयु और सेहत के लिए उपचार प्रदान किए जाएंगे आयुर्वेद, योग और आयुष की प्रक्रियाओं पर आधारित, है ना। People in rural Chhattisgarh will be educated and provided with treatments under Ayush procedure for their longevity and well-being. लोगों को शतावरी, स्टीविया, काली मेघ, लेमन ग्रास, अश्वगंधा, सर्पगंधा जैसी विभिन्न पौधों के औषधीय गुणों के बारे में जागरूक किया जाएगा। उन्हें आयुर्वेद के अनुसार जीवन शैली के तरीकों के बारे में भी सिखाया जाएगा, जिसमें नींद का चक्र, पोषण और आहार और सामान्य समस्याओं के लिए दवाएं शामिल हैं। मतलब इनको क्या किया जाएगा, विभिन्न जो औषधीय पादप होते हैं उनसे मिलने वाले जो औषधीय गुण के हमारे क्या हैं, विभिन्न प्रकार की औषधीय पेड़ हैं, उनके गुणों के बारे में इन्हें बताया जाएगा और ये बताया जाएगा कि कैसे जो सामान्य रोग होते हैं, सर्दी, खांसी, बुखार इत्यादि, है ना, इनसे ये कैसे ट्रीटमेंट कर सकते हैं। साथ ही आयुर्वेद के जो बताए हुए आपके क्या है, जीवन शैली है, उनके बारे में इन्हें एजुकेट किया जाएगा और साथ ही जो सामान्य रोग इनके होंगे उन सभी के किस तरीके से उसमें ट्रीटमेंट दिया जाएगा, आयुर्वेद, योग और आयुष प्रक्रियाओं के माध्यम से इसे किया जाएगा। तो कुल मिलाकर के ये जो हमारे गांव हैं उनका एक क्या है, एजुकेशनल एंड ट्रीटमेंट ड्राइव है, यानी कि उनको शिक्षा भी देनी है। जो आपके पादप पौधे होते हैं, पादप किसके होते हैं, आपके औषधीय गुणों के पादप होते हैं, उनके बारे में, उनके जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनके बारे में, उनसे होने वाले ट्रीटमेंट्स के बारे में और साथ ही उनसे होने वाले आपका जो लाइफस्टाइल है उनको भी अपनाने के लिए इन्हें क्या किया जाएगा, अवेयरनेस क्रिएट की जाएगी। अगला हमारे पास में है कुछ चर्चित व्यक्ति जो हमारे लिए महत्वपूर्ण रहे हैं इस हफ्ते। इनमें से पहले हैं आपके कौन, Raunak Chauhan. Raunak Chauhan is a star shuttler from Raipur, Chhattisgarh. He secured gold medal at All India Junior Ranking Badminton Championship. हाल ही में भुवनेश्वर उड़ीसा में all India junior ranking badmintonship क्या की गई थी, आयोजित कराई गई थी, जिसमें हमारे छत्तीसगढ़ के रौनक चौहान जो है इन्हें क्या मिला है, गोल्ड मेडल इन्होंने यहाँ पर जीत लिया है। तो डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है कि रौनक चौहान हाल ही में एक राष्ट्रीय स्तर की चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीते हैं, ये कौन से आपके स्पोर्ट्स से संबंधित हैं? तब आपको पता होना चाहिए ये किससे संबंधित है, ये है आपके बैडमिंटन से संबंधित, है ना। और कहाँ के रहवासी हैं ये? ये है रायपुर के। और इन्होंने कौन सी प्रतिस्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है? All India junior ranking badminton championship में। और कौन सा इवेंट? बॉयज के सिंगल्स में, यानी कि पुरुष एकल का खिताब इन्होंने जीता है। कहां पर यह आयोजित कराई गई थी? ये आयोजित कराई गई थी आपके भुवनेश्वर उड़ीसा में। जो व्यक्ति हमारे लिए महत्वपूर्ण है ये है शिखर सोलोमन। और शिखर सोलोमन ने अंडर 23 वर्ग में, अंडर 23 में राष्ट्रीय arm wrestling championship, national arm wrestling championship में रजत पदक जीता है, यानी कि सिल्वर मेडल इन्होंने क्या किया है, क्लिंच किया है। कौन है ये? शिखर सोलोमन। तो दो नाम है हमारे पास में, रौनक चौहान जो बैडमिंटन में ऑल इंडिया जूनियर चैंपियनशिप में क्या जीते हैं, गोल्ड मेडल जीते हैं। और हमारे पास में है शिखर सोलोमन जिन्होंने क्या किया है, राष्ट्रीय यानी कि नेशनल आर्म्स रेसलिंग जो चैंपियनशिप होती है उसमें रजत पदक जीता है। यह चैंपियनशिप हाल ही में रायपुर में ऑर्गेनाइज की गई थी। रायपुर में ऑर्गेनाइज कराया गया था क्या आपका नेशनल आर्म रेसलिंग चैंपियनशिप 2024, जिसमें अंडर 20 कैटेगरी में शिखर सोलोमन ने सिल्वर मेडल जीता है। आगे चलते हैं, एक बहुत महत्वपूर्ण हमारे लिए जो दिवस हमें इस बार का देखने मिलेगा वो है आपका नाग पंचमी। क्या इंफॉर्मेशन है हमारे पास में, आइए देखते हैं। Celebrated on Shravan Shukla Panchami, the occasion marks the defeat of Kaliya Nag by Shri Krishna. यानी कि श्रावण शुक्ल पंचमी मन मनाए जाने वाला यह त्योहार जिसे हम नाग पंचमी के नाम से जानते हैं, श्री कृष्ण द्वारा कालिया नाग की पराजय का प्रतीक है। अगर आप लोगों से पूछा जाए नाग पंचमी कब मनाई जाती है, तो ये मनाई जाती है कब? श्रावण शुक्ल पंचमी में। ये किस चीज को कमेमोरेट करता है या फिर किस चीज का प्रतीक है, तो ये श्री कृष्ण द्वारा कालिया नाग की पराजय के प्रतीक के रूप में इसे मनाया जाता है। यह त्योहार बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें सामाजिक, पर्यावरणीय और पारिस्थितिकी तंत्र के मूल्य निहित हैं, है ना। इसमें सामाजिक हमारे मूल्य हैं, पर्यावरणीय मूल्य हमें देखने को मिलते हैं और पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी तंत्र के भी मूल्य इसमें निहित हैं। जांजगीर चांपा जिले के दल्हा पहाड़ जो कि अकलतरा में है, अकलतरा में स्थित दल्हा पहाड़ जो जांजगीर चांपा जिले में है, इसमें हर साल नाग पंचमी के दिन क्या लगता है, एक भव्य मेले का वहां पर आयोजन कराया जाता है, जहां देश विदेश से लोग वहां पर आते हैं। यहाँ पर नागेश्वर, नागेश्वरी और विश्वेश्वरी के मंदिर हैं। तो अगर आप लोगों से कभी पूछ लिया जाए नागेश्वर, नागेश्वरी और विश्वेश्वरी के मंदिर कहाँ स्थित हैं, तो ये कहाँ पर हैं आपके, ये है आपका कहाँ पर, दल्हा पहाड़ जो कि जांजगीर चांपा जिले में स्थित है। पहाड़ी की चोटी पर एक सूर्य कुंड है, वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ की पहाड़ी की चोटी पर एक क्या है, सूर्य कुंड है, जहां पर ऐसा माना जाता है, एक सी मान्यता है कि अगर कुंड में कुंड के पानी में होली खेली जाए या फिर वहां पर नहाया जाए उस कुंड के पानी से, तो तमाम प्रकार की जो बीमारियां होती हैं वो खत्म हो जाती हैं, रोगों से आपको क्या मिल जाता है, छुटकारा मिल जाता है। तो एक तो आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण हो गया कि नाग पंचमी कब मनाई जाती है, तो श्रावण शुक्ल पंचमी को मनाई जाती है। इस दिन किस चीज का प्रतीक मना, माना जाता है, इस दिन को श्री कृष्ण द्वारा कालिया नाग की पराजय का प्रतीक माना जाता है। कहां पर छत्तीसगढ़ में एक भव्य मेला लगता है, तो ये लगता है दल्हा पहाड़ जो कि कहां पर है, अकलतरा में, जो जांजगीर चांपा जिले में आपका आता है। यहाँ पर आप लोगों को कौन-कौन से मंदिर देखने मिलते हैं, नागेश्वरी, नागेश्वर और विश्वेश्वर के मंदिर आपको देखने मिलते हैं। चोटी पर एक सूर्य कुंड आप लोगों को देखने मिलता है, जिस कुंड के पानी से नहाने पर ऐसी मान्यता है कि तमाम प्रकार की जो बीमारियां हैं वो क्या हो जाती हैं, समाप्त हो जाती हैं। स्पोर्ट्स के बारे में हमने वही बताया, बहुत ज्यादा हमारे लिए इंफॉर्मेशन नहीं है, केवल एक ही इंफॉर्मेशन है, state level, state level athletics championship आयोजित कराई जाने वाली है 13 से लेकर के 15 सितंबर तक 2024 में, और ये आयोजित कराई जाने वाली है बिलासपुर के बहतराई स्टेडियम में। बाकी इसके ऊपर में जो भी अपडेट्स होंगे वो आपको आप लोगों के वीकली current affairs में कंटिन्यूअसली आप लोगों को मिलते हुए जाएंगे। अब हमारे पास जो फाइनल हमारा टॉपिक होता है वो होता है विविध, और विविध में हमारे पास में एक महत्वपूर्ण जो चीज है वो है ऑपरेशन शंखनाद। ऑपरेशन शंखनाद क्या है ये ऑपरेशन शंखनाद? पशुओं की और खास करके जो आपका कैटल है।
मवेशियों की तस्करी के खिलाफ पुलिस विभाग का एक अभियान है। तो आप लोगों से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ऑपरेशन शंखनाद किस चीज से संबंधित है, तो ये है आपका किससे, it is an operation by police department against trafficking in cattle. गाय, भैंस, भेड़, बकरियों के जो ट्रैफिकिंग होती है, इलीगल ट्रैफिकिंग होती है, जिसके माध्यम से वो बूचड़ खानों में चले जाते हैं, जहां पर उनको जो भी वो पूरी प्रक्रिया है, जहां पर उन्हें काट करके चमड़े के रूप में उन्हें परिवर्तित करने का जो पूरा एक प्रोसीजर चलता है, बहुत ही भयावह प्रोसीजर है, उसके लिए जो इलीगल ट्रैफिकिंग हो रही थी हमारे छत्तीसगढ़ के जशपुर जिले के, आपका जशपुर जिले के सैतांगड़ टोला में, है ना, सैतांगड़ टोला में जो इलीगल ट्रैफिकिंग हो रही थी कंटिन्यूअसली, उसके अगेंस्ट में पुलिस विभाग का क्या है, एक अभियान है। तो ऑपरेशन शंखनाद क्या है, आप लोगों को डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाएगा, बहुत ज्यादा हाईलाइटेड रहा है ये क्वेश्चन। तो मवेशियों के इलीगल ट्रैफिकिंग के अगेंस्ट में जशपुर के सैतांगड़ टोला में, जो कि झारखंड छत्तीसगढ़ की सीमा में लगता है, वहां पर क्या है, ये एक ऑपरेशन रहा है, ऑपरेशन शंखनाद। और दूसरा जो महत्वपूर्ण हमारे लिए इस हफ्ते रहा है, ये है आपका उद्यम क्रांति स्कीम, उद्यम क्रांति योजना। छत्तीसगढ़ में उद्योगों के लिए आसान और विश्वसनीय ऋण उपलब्ध कराने की यह एक क्या है, योजना है। यानी कि जो यू युवा है छत्तीसगढ़ के, उनको इंडस्ट्रियलिस्ट बनाने के लिए या फिर उनके रोजगार में, स्वरोजगार में उन्नयन करने के लिए एक क्या स्कीम लेकर के आया गया है, जिसके माध्यम से क्या दिया जाएगा, आसान एवं विश्वसनीय ऋण उन्हें प्रोवाइड किया जाएगा, यानी कि रिलायबल एंड इजी लोन्स दिए जाएंगे छत्तीसगढ़ में। खास बात यह है कि ये ऑनलाइन मोड में होगा, तो लेस पेपर मोड पर ये क्या होने वाला है, संचालित होने वाला है। बहुत ज्यादा आप लोगों को ऑफिस ऑफिस भटकना नहीं पड़ेगा, ऑफिस ऑफिस भटकना नहीं पड़ेगा बहुत ज्यादा। और जो प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम है वो भी हमारे छत्तीसगढ़ में स्टिल ऑपरेटेड है, तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। लेकिन जो इसके पहले मुख्यमंत्री स्वरोजगार स्कीम था, जो भूपेश बघेल द्वारा क्या किया गया था, छत्तीसगढ़ में युवाओं के स्वरोजगार संबंधित शुरू किया गया था, उसे इस बार क्या कर दिया गया है, फिर से बंद कर दिया गया है। यानी कि मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना के द्वारा जो ऋण मुहैया किया जा रहा था उसे बंद कर दिया गया था। एक मेजर उसका जो रीजन बताया गया कि ये ऑफलाइन मोड में था, आप लोगों को अपने डॉक्यूमेंट्स लेकर के ऑफिस से ऑफिस भटकना पड़ता था। अब इसकी जगह में हमने क्या लेकर के आया है, ऐसा सरकार के कहना है, उद्यम क्रांति योजना, जो कि ऑनलाइन मोड में होगी और पेपरलेस होने के कारण आप लोगों को बहुत ज्यादा भटकना नहीं पड़ेगा।
ये कुल मिलाकर के यहाँ पर बात की गई है किसमें, उद्यम क्रांति योजना में। तो इस बार हमारे लिए बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं रही है अगस्त के दूसरे हफ्ते में पढ़ने के लिए current affairs संबंधित, जो रही है वो बहुत महत्वपूर्ण रही है। आप सभी से अनुरोध रहेगा अगस्त के पहले हफ्ते में जो हमने डील किया है वो सभी वीडियोस को जरूर देखेंगे, क्योंकि चाहे वो राष्ट्रीय हो, अंतरराष्ट्रीय हो, चाहे वो राजकीय हो, अगस्त के पहले हफ्ते के नाम से जो डील हुए वीडियोस हैं वो आप लोगों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इनके इसके ऊपर में आज जो हमने डील किया है उसके ऊपर हम कल डील करेंगे क्या, एमसीक्यूज या फिर बहुविकल्पीय प्रश्न। तब तक हमारे साथ में बने रहेंगे। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।